नमस्कार, स्वागत है जारखन की फटा-फट ताजा बड़ी ख़बरों में पहली बड़ी ख़बर मुखपंतरी हेमन सोरेंश ने रिम्स बलड बैं के लिए रक्तदान किया मुखपंतरी ने कहा रक्तदान मानव जीवन की रक्छा के लिए संजीविनी का कारे करता है उन्होंने कहा हर स्वस्थ व्यक्ति को अपनी स्वेक्षा से रक्तदान करना चाहिए जार्खण में आज रात आठ बजे से नाइट कर्फ्यू सुबच छे बजे तक बाहर निकलने पर रोक मुख्यमंत्री हेमन सोरेन ने पूरे जार्खण में नाइट कर्फ्यू का एलान किया है इस दोरान राज में रात आठ बजे की बाद तमाम ब्योसाईक परतिष्ठाने बंद रहेंगी आम आदमी के रात आठ बजे से सुबच छे बजे तक अपने घरों से बाहर निकलने पर रोक रहेगी इसके साथ ही जार्खण में धारा 144 लागू कर दी गई है पांच या इससे अधिक व्यक्ति सड़क पर एक साथ नहीं चल सकते मुखेमंत्री हमलसुरेन मंगलवार को समूचे जार्खण में नाइट कर्फिव लागू करने का आदेश दिया है पिकनिक मनाने जा रहा एक परिवार सड़क हाथ से का शिकार बार घायल दोस्तों गुमला में आज सुबस ट्रक और पिक अप की भीडंत में पिकनिक मनाने जा रहे एक ही परिवार के बार से अधिक लोग घायल हो गए इन में से एक की हालत चिंता जनक बताते हुए उसे सदर अस्पताल के चिकित सकों ने रिम्स रेफर कर दिया है वही बाकी लोगों का इलाज सदर अस्पताल में कराय जा रहा है परिवार के सभी लोग पिक अप से पिकनिक के लिए बुढ़ा घाग जा रहे थे आपको बता दे कि ये सड़क खाथसा गुमला जीले के राइडी थाना शेत्र के डोभ डोभी के पास गुरवार शुबक हुआ है कोरोना वैक्सिन लगवाने वालों को सरकार दे रही है 5000 रुपे जीतने का मौका दोस्तों वैक्सिनेशन के प्रोसेस को तेज करने के लिए मोधी सरकार ने एक कॉंटेस्ट शुरू किया है जिसके ताथ वैक्सिन लगवाने वालों को 5000 रुपे जीतने का मौका दिया जा रहा है mygov.in पर चल रहे इस कॉंटेस्ट में हर वो व्यक्ति भाग ले सकता है जो वैक्सिन लगा चुका है या उससे या उसके परिवार में कोई वैक्सिन लगवा चुका है इस कॉंटेस्ट में हिस्सा लेने के लिए आपको अपनी या परिवार के किसी मेंबर के वैक्सिन लगवाते हुए फोटो शेयर करनी होगी। इस फोटो के साथ आपको एक टैग लाइन देनी होगी जो वैक्सिनेशन के मतों को बताए या लोगों को वैक्सिन बनवाने के लि कारेक्रम के अतिरिक्त कोई अन्य कारेक्रम के लिए बैंक्वेट हॉल बुक हुआ तो जीला परशासन उसे सील कर देगा। संचालक पर भी कानूनी करवाई होगी। यह जानकारी बुद्वार को श्यामा परसाद मुखरी बिशुविद्यालय साभाकार में इंसिडेंट कमां पर परतिबंद रहेगा। महराष्टर में बिगड़ते हालात को देखते हुए केंद्रे ने भेजी 30 स्पेसल टीमें। महराष्टर में कोरोना महामारी का संकर्मन तेजी से अपने नए पीक की और बढ़ रहा है। यहाँ बिगड़ते हालात को देखते हुए केंद्रे सरक इस विज महराश्टर में एक वैक्सीन डोज खत्म होने की कागार पर है। राज्य सरकार के अनुसार अब यहां केवल एक से दो दीन का ही डोज बचा है। पिछले 24 गंटे में अब तक के सबसे ज़्यादा 69,907 मामले सामने आए हैं। 11 से 28 अपरेल तक न्यूजिलेंड में नहीं जा सकते भारतिय नागरिक सिंगापूर ने 8000 बीजा पर लगाई रोक। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए न्यूजिलेंड ने भारतियों के आने पर रोक लगा दी है। भारतियों के न्यूजिलेंड में एंट्री पर बैन 11 अप्रेल से 28 अप्रेल तक लागू रहेगा न्युजलेंट की परधान मंतरी जैसिंडा और डर्न ने इसकी घोशना करते हुए कहा कि उनके देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना संकर्मन के 23 मामलों में से 70 भारती हैं ये सबी भारत से लोटे थे इसलिए ये फैसला लि काल के दोरान सिंगापूर से भारत आये थे और अब वापस जाना चाहते हैं